हेलो दोस्तों, welcome to my channel latest learn pharmacy. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Resins के बारे में, जो कि हमारा एक सेकेंडरी प्लांट मेटाबोलाइट है। जी हाँ दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है फार्माकोग्नोसी के यूनिट सेकंड का नेक्स्ट टॉपिक Resins है। अब सबसे पहले बात आती है कि Resins को समझना है, उसके बाद इसके अंतर्गत जितनी भी ड्रग्स दी गई हैं, क्रूड ड्रग्स दी गई हैं, उसको समझना है। तो सबसे पहले Resins होते क्या हैं? Resins जो होते हैं वो टर्पीन के मेटाबॉलिक होते हैं। मतलब इसका मतलब टर्पीन्स क्या होते हैं? टर्पीन्स ऐसे पदार्थ होते हैं जो आपके प्लांट के अंदर पाए जाते हैं, उन्हीं के कारण उनके अंदर जो एरोमेटिसिटी आती है, मतलब जो सुगंध ऑर्डर वगैरह आता है, ठीक है, टेस्ट वगैरह आता है, इन्हीं टर्पीन्स के कारण आता है। अब जब इन्हें ये जो टर्पीन्स होते हैं, इन्हीं टर्पीन्स का जब ऑक्सीडेशन हो जाता है तो बदल जाते हैं Resins में, और जो Resins होते हैं वो एक आपका क्या होता है, थिकी मटेरियल होता है। थिकी का मतलब क्या होता है कि ऑयल टाइप का होता है, बट ये थोड़ा थिक मटेरियल बन जाता है। तो सबसे पहले बात आती है कि the resins are the mixture of essential oil and oxygenated product of the terpene. मतलब जो टर्पीन है, टर्पीन का मेटाबॉलिज्म वो भी किसके साथ हो गया, ऑक्सीजनेटेड हो गया वो, और जो उस प्लांट के अंदर एसेंशियल ऑयल मतलब वोलाटाइल ऑयल प्रेजेंट है वो, उन दोनों का जब मिक्सचर बन जाएगा, वो दोनों आपस में मिक्स हो जाएंगे और उसके अंदर कोई ना कोई फंक्शनल ग्रुप बन लग जाएगा, जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लग जाएगा या एल्डिहाइडिक ग्रुप लग जाएगा, तो वो कहलाएगा हमारा Resins. तो अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में ये बताना हो कि Resins होते क्या हैं, तो Resins हमारे the mixture of essential oil, oxygenated product of the terpenes and the carboxylic acid, जो आपस में मिलकर एक सॉलिड या सेमी सॉलिड फॉर्म का एक प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको क्या बोलते हैं आप, Resins. जैसे आपने देखा होगा रबर टाइप का, या आपने देखा होगा जो पेड़ होते हैं, पेड़ में अगर आप हल्का सा छीरा मारेंगे तो वहां से उसका जो फ्लूइड निकलता है उसी को बोलते हैं Resins. इन्हीं Resins के हमारे कई सारे यूज हो जाते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं आपको एक कॉमर्शियल यूज बताना चाहता हूँ, जैसे जो आपकी लाइट वगैरह बनती है, जो डिजाइनिंग वाली लाइट बनती है, ठीक है, जिसकी फोटो आपके स्क्रीन के सामने दिख रही होगी, ये सब जो बनाया जाता है वो Resins के माध्यम से बनाया जाता है। जैसे आपकी कप लाइट होती है, ठीक है, जग में लाइट होती है, ठीक है, इन सबको बनाया जाता है Resins के माध्यम से ही बनाया जाता है। अब हम इसके क्लासिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्या है, रिजोनोलिक एसिड। अब रिजोनोलिक एसिड से मतलब आप समझिए कि ऐसे Resins जिनके अंदर कोई एसिडिक ग्रुप लगा हो, जैसे कार्बोक्सिलिक, एल्डिहाइडिक, फिनोलिक, ऑक्सी, तो ये सब क्या होते हैं, हमारे एसिडिक ग्रुप होते हैं। तो जब Resins के अंदर हमारे कोई एसिडिक ग्रुप लग जाते हैं या उससे ज्वाइंट हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं रिजोनोलिक एसिड। ये जो होते हैं वो क्या होता है, हाई मॉलिकुलर वेट, इनका जो मॉलिकुलर वेट होता है वो हाई होता है। और, और क्या होता है कि ये कंटेन किया जाता है एक से या एक से अधिक कार्बोक्सिलिक ग्रुप, मतलब सीओएच ग्रुप, फिनोलिक ग्रुप या ऑक्सी ग्रुप कंटेन किए होते हैं। And they get dissolve in aqueous alkaline solution. क्यों? क्योंकि जो हमारे एसिडिक प्रोडक्ट होते हैं वो हमारे एक्वस सोल्यूबल, वाटर सोल्यूबल होते हैं, ये आप जानते ही हैं, ठीक है। और जो हमारे अल्कलाइन, हाईली अल्कलाइन प्रोडक्ट होते हैं वो हमारे एक्चुअली में एक्वस में वो ज़्यादा सोल्यूबल नहीं होते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे Colophony, ठीक है, जिसमें एबायोटिक एसिड जो अभी हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला इसी के बारे में Myrrh हो गया है, ठीक है, जिसमें आपको क्या कहते हैं कैम्बीफेरिक एसिड होता है, सिलैक हो गया जैसे एल्यूट्रिक एसिड होता है। तो ये सब का भी हमको क्या करना है, chemical constituent, synonyms, biological source सब कुछ पढ़ना है। तो अभी इसको चल के हम आगे डिस्कस करते हैं कि होता क्या है। उसके बाद आते हैं रेजिन ईस्टर, मतलब क्लासिफिकेशन में नेक्स्ट टाइप क्या है, रेजिन ईस्टर या रेजिन एल्कोहल। तो ऐसे Resins सिंपल समझिए, ऐसे Resins जो Resins के साथ अपने ईस्टर ग्रुप या कोई अल्कोहलिक ग्रुप उसके साथ जुड़ा हो उसको बोलते हैं रेजिन ईस्टर या अल्कोहल। इनका भी जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो हाई होता है और ये क्या करते हैं, फ्री और ईस्टर फॉर्म दोनों कंटेन किए हो सकते हैं और अल्कोहलिक फॉर्म भी हो सकते हैं, मतलब अल्कोहलिक फॉर्म भी इसका हो सकता है। इसी चूंकि अब देखते हैं कि जो अल्कोहल होता है वो एरोमेटिक होता है, इसका मतलब उसके अंदर सुगंध होती है, ऑर्डर होती है। तो जो रेजिन अल्कोहल होता है उसकी जो एरोमेटिसिटी होती है उसके कारण से उसका जो ऑर्डर होता है वो क्या होता है, एरोमेटिक इन करेक्टर होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, they usually found in the aromatic acid, और ये हमारे एरोमेटिक एसिड इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे एग्जांपल के तौर पर एस्फोर्टिडा, एस्फोर्टिडा का मतलब हींग होता है जो कि आप नॉर्मली यूज करते हैं अपने घरों में दाल वाल बनाने में, ठीक है। इसके अंदर आपका फेरुलिक एस्टर पाया जाता है, Benzoin जिसको आप लोहबान बोलते हैं, जो सिंपली आप लोग धुआं वुआं लेते हैं, ठीक है, और उसको वो क्या होता है, बेंजिल बेंजोएट एस्टर इसके अंदर पाया जाता है। अब जो थर्ड टाइप का हमारा Resins है वो क्या है, इनर्ट Resins. तो जैसे कि आप समझिए कि इनर्ट का मतलब क्या होता है, इनर्ट का मतलब होता है अक्रिय, मतलब जिसके ऊपर कोई इफेक्ट ना काम करे। जैसे एक इंसान होता है, इंसान क्या हो जाए जब उसकी जान निकल जाती है, उसका नर्वस सिस्टम फेल हो जाता है, तो क्या हो जाता है, कोमा में चला जाता है, मान लीजिए कोमा में। अब उसको क्या करिए कि आप मन इच्छा लगाइए, सुई लगाइए या कुछ कीजिए या उसके हाथ पैर को काटिए, अगर उसका नर्वस सिस्टम ही गायब हो गया तो क्या हो जाएगा, एज अक्रिय हो जाएगा, इनर्ट हो जाएगा। तो ऐसे Resins जो किसी केमिकल रिएक्शन या मॉइस्चर या किसी लाइट से इफेक्ट ना होते हों उनको बोलते हैं इनर्ट Resins, और इसी को बोलते हैं प्योर फॉर्म में Resins, ठीक है। जैसे कोपाल हो गया, ठीक है, कोपाल फ्रेग्रेंस और डामर। डामर का मतलब क्या हो जाता है, जो आपकी सड़कें बनती है, ठीक है, ये हमारे डामर होते हैं, ठीक है, इसमें क्या होता है, डामरेसियन होता है। अब इसके आइडेंटिफिकेशन की बात बात करें तो सबसे पहला जो आइडेंटिफिकेशन टेस्ट है वो क्या है, लीबरमैन टेस्ट। अब एक चीज़ और मैं आपको कंफर्म कर देना चाहता हूँ कि जो Resins का टॉपिक है हम ऑलरेडी फोर्थ सेमेस्टर के फोर्थ यूनिट में हम इसको डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपको इसके बारे में डिटेल नॉलेज चाहिए तो आप जाकर के वो वीडियो देख ले। तो इसमें जो सबसे पहला टेस्ट होता है लीबरमैन कलर टेस्ट, जिसमें आप क्या करते हैं कि 0.1 ग्राम रेजिन लेते हैं, उसमें 10 एम एल एसिटिक एनहाइड्राइड और एक drop H two S O four डाल देते हैं। अगर उसमें क्या कहते हैं पर्पल कलर से डार्क, डार्क वॉलेट कलर में चेंज होता है तो इसका मतलब क्या है, वो आपका Resins है, अदरवाइज कोई दूसरा प्रोडक्ट है। यहाँ पे मैं आइडेंटिफिकेशन टेस्ट इसलिए बता रहा हूँ कि जो इसके अंदर आने वाली ड्रग्स है उसमें ये सारे जो को आइडेंटिफिकेशन टेस्ट होते हैं वो कॉमन टाइप से आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद आता है Resins, और उसके साथ क्या करेंगे, पेट्रोलियम ईथर के साथ उसको क्या करेंगे हम ऐड मिक्सचर कर देंगे, उसको मिक्सचर बना देंगे। अब उसको बाद उसको फिल्टर कर देंगे। अब जो आपको फिल्ट्रेट मिलेगा, मतलब जो आपके फनल में आपको जो फिल्ट्रेट मिलेगा उसमें क्या कहते हैं, ten M L dilute copper acetate का सोल्यूशन हम ऐड कर देंगे। अगर वहाँ पे ग्रीन कलर आपको शो हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, वो हमारा Resins है, अदरवाइज हमारा कोई दूसरा प्रोडक्ट है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा मेन प्रोडक्ट आता है, जो हमारे सिलेबस में दिया गया है, उसके ऊपर हम आते हैं। तो सबसे पहले आता है हमारा Benzoin. तो सबसे पहले Benzoin की हिंदी समझिए कि Benzoin हम किसको बोलते हैं। तो नॉर्मली लोहबान, आपने सुना होगा लोहबान जो होता है दो टाइप के लोहबान, एक सिंपल लोहबान जो आपको नॉर्मली दुकान पे मिल जाता है, एक होता है कोरिया लोहबान। उसी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे सुमात्रा एंड इस्लाम Benzoin के बारे में। तो Benzoin का मतलब समझिए कि लोबान बेसिकली इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, जो आप जनरल जानते हैं, जो जनरल चीज़ आप जानते हैं वो समझिए। Benzoin का यूज क्या करते हैं, जैसे किसी को नज़र टोटका वगैरह होता है, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, धोई, उसको झड़ा फुका के जो भी ओझाई फुकाई करवाते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, उसका धोई लेते हैं, तो उसी को बोलते हैं Benzoin. मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको ये चीज़ कंफर्म हो जाए कि Benzoin होती क्या है, ठीक है, तो जिसकी वजह से आप उसको लिख लेंगे। अब दूसरी बात आती है कि इसका कॉमन यूज, जैसे कट गया तो वहाँ पर भी आप Benzoin का, लोबान का यूज करते हैं, ठीक है। आपकी एड़ी वगैरह फटती है या आपकी उंगली वगैरह सड़ जाती है, ठीक है, तो उसकी भी उस कंडीशन में आप Benzoin का यूज करते हैं। तो मैंने आपको एक जनरल टर्म में, जो कि एक आप विलेज से रिलेटेड करते होंगे तो आप इसके बारे में जानते होंगे, ठीक है। अब आ जाती है Benzoin. जो Benzoin है क्या होता है, रेजिन एल्कोहल। इसका मतलब क्या है कि Benzoin एक ऐसा रेजिन है जो क्या करता है, अल्कोहलिक ग्रुप और उसके अंदर कंटेन क्या होता है, जो कहाँ से दो कमर्शियल वैरायटी जिसकी ऑब्टेन होती है अपने मतलब पूरे वर्ल्ड वाइड में। पहला आता है सुमात्रा Benzoin, दूसरा आता है श्रीलाम Benzoin, ठीक है। तो सिनोनिम इसका लोबान हो गया एंड सुमात्रा गम हो गया। अब इसका बायोलॉजिकल सोर्स की बात करें तो it is a balsamic resin. Balsamic का मतलब क्या होता है कि जैसे आपने भस्म का नाम सुना होगा, तो ये बाल्समिक Resins होते हैं which obtain from the inside stem. इसका मतलब क्या है कि इंसीजन, इंसीजन का मतलब क्या होता है कि किसी भी पदार्थ पे या किसी भी लकड़ी पे या किसी भी वुड पे या किसी भी पेड़ पे जब हम किसी धारदार चीज़ से कट करते हैं तो उसको बोलते हैं इंसाइज करना। तो हम क्या करते हैं कि जो हमारे स्ट्राइक्स Benzoin या स्ट्राइक पैरोलोमेरियस है, ठीक है, उसको क्या करते हैं, इंसाइज करते हैं, उसके स्टेम को इंसीज कर देते हैं और जो हमारा वहाँ से गमी मटेरियल मिलता है उसको हम ऑब्टेन कर लेते हैं, उसी को बोलते हैं हम सुमात्रा Benzoin या इस्लाम Benzoin. अब इसकी जो फैमिली होती है वो स्टेरेसिया होती है, जियोग्राफिकल सो इसका ईरान, भूटान, इंडिया, ठीक है, श्रीलंका और जो हमारे अरब के देश हैं वहाँ पर भी ये बहुत अच्छी मात्रा में इसका प्रोडक्शन होता है। अब उसके बाद आती है ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टरिस्टिक। तो इसका जो कलर होता है वो टीयर, टीयर का मतलब क्या होता है, समझ लीजिए यहाँ पे टीयर क्यों लगा, जैसे आपके आंसू का आकार, जैसे क्या आपने एक पानी देखा, पानी का छींटा देखा, तो वह टीयर टाइप का, टीयर टाइप का मतलब क्या होता है, एक कोनिकल टाइप का आपको देखने को मिलेगा। एंड इसका जो creamy white and reddish brown इसका कलर होता है, लंप एंड ग्रे भी होता है। जो सुमात्रा Benzoin होती है वो लंप एंड ग्रे टाइप की होती है आपकी। ऑर्डर इसका एग्रीगेबल एंड बाल्समिक होता है। टेस्ट इसका स्लाइटली स्लाइटली एक्रिड होता है। एक्रिड का मतलब क्या होता है कि आपकी जीभ को बांध नहीं देने वाला, जैसे चाय पत्ती आप खाते हैं तो आपकी जीभ बंध जाती है, उस टाइप का ये एक्रिड टाइप का होता है। एरोमेटिक होता है एंड स्वीट इन टेस्ट होता है। अपीयरेंस का टीयर, टीयर्स एंड लम्स के आकार का ये होता है। सॉल्युबिलिटी होती है इसकी ऑर्गेनिक एंड अल्कोहलिक सॉल्वेंट में इसकी क्या होती है, सॉल्युबिलिटी होती है। इसका मतलब क्या है कि वाटर में ये क्या होता है, इनसोल्युबल होता है। अब इसके बारे में बात करें तो इसकी केमिकल कंस्टिट्यूएंट की, तो जो Benzoin होता है ये मेनली दो चीज़ कंटेन करता है, एक होता है बेंजोइक एंड होता है बेंजोइक एसिड और दूसरा होता है सिनेमिक एसिड, ठीक है। सिनेमिक एसिड का जो आप इसका जब एल्डिहाइडिक फॉर्म लेंगे तो इसका जो महक होती है एकदम बादाम की तरह होती है। लेकिन हमारी बात आती है cinnamic acid and benzoic acid की, तो जो बेंजोइक एसिड होती है उसका जो नॉर्मल स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं कि बेंजीन के रिंग के साथ आपको क्या लग रहा है, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप ऐड कर देते हैं, सी ओ ओ एच ग्रुप। दूसरा होता है सिनेमिक एसिड, सिनेमिक एसिड में आप बेंजीन की ring C H double bond C H C O O H आप ये ग्रुप ऐड कर देते हैं, हमारा क्या बना है, सिनेमिक एसिड। इसमें अदर कंस्टिट्यूएंट्स के अलावा जो हमारे बेंजोइक एसिड सिनेमिक एसिड के अलावा यहाँ पे हमारे cinnamyl, cinnamyl cinnamate and phenyl ethanoyl, phenyl propyl cinnamate, vanillin and benzaldehyde पाए जाते हैं। अब इसके आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो जो हमारा, जो हमारा क्या होता है Benzoin होता है, इसका जो आइडेंटिफिकेशन टेस्ट जो मैंने आपको अभी शुरुआत में बताया वहाँ पर मिर्चेस में आपको आपने क्या देखा, लीबरमैन टेस्ट और रेजिन ईस्टर का टेस्ट देखा। अब यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक टेस्ट के बारे में बात करते हैं। अगर ये टेस्ट आपको नहीं याद रहता है तो आप वो सीधा लीबरमैन टेस्ट का यूज यहाँ पे कर सकते हैं। अब बात आती है कि जो Benzoin है, ठीक है, अब Benzoin को हम कैसे टेस्टिंग करेंगे कि ये हमारा Benzoin ही है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, उस Benzoin का अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट ले लेंगे। मतलब कहने का क्या है कि उसका सबसे पहले अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट बना लेंगे, उसके बाद उसको वाटर में आप डिजोल्व करेंगे। अगर वाटर में क्योंकि डिजोल्व होगा नहीं, क्योंकि क्या होता है वाटर इनसोल्यूबल होता है और अल्कोहल और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सोल्यूबल होता है, क्योंकि वाटर में इनसोल्यूबल होता है इसलिए वहाँ पे ये क्या कर देगा, मिल्की व्हाइट कलर का सोल्यूशन और पफ टाइप, मतलब पफ का मतलब क्या होता है कि एक स्पंजी मॉडल का, जिसे आप कहते हैं एक मतलब एक थिकर टाइप का, एक थिक थिक टाइप का आपको वहाँ पे जैसे आप देखते होंगे जेली टाइप का वहाँ पे बना देगा। उसके बाद दूसरा टेस्ट क्या है कि Benzoin का अगर आप हीट करेंगे तो वहाँ पे आपको benzoic acid and cinnamic acid की फ्यूम्स आपको सूंघने को, मतलब जो इसका जो करेक्टर होता है एरोमेटिक ऑर्डर होता है वो देखने को मिलेगी, मतलब देखने को नहीं सूंघने को मिलेगी। उसके बाद Benzoin को 0.2 ग्राम लेके पेट्रोलियम ईथर 10 एम एल में और H two S O four one M L आपका डाल देते हैं और थोड़ी देर के लिए उसको रख के सेक कर देते हैं तो आपको क्या मिलेगा, ब्राउन कलर देख मिलेगा। अगर ब्राउन कलर मिलता है तो इसका मतलब हमारा Benzoin प्रेजेंट है, अदरवाइज हमारा Benzoin या लोबान नहीं है। अब इसके therapeutic uses के बारे में बात करें तो एट्रेजा कार्मिनेटिव, एक्सपेक्टोरेंट, डायरोटिक, एंटीसेप्टिक, जो मैंने आपको जस्ट शुरुआत में बताया था Benzoin के, ये कार्मिनेटिव होते हैं, ठीक है। एक्सपेक्टोरेंट मतलब कफ रिलीवर होता है, मतलब इसको अगर आप वैसे तो नहीं खा सकते हैं लेकिन आप जो अगर इसका यूज करते हैं या इसकी मालिश करते हैं तो एट एक्सपेक्टोरेंट भी काम करता है। डायरोटिक मतलब आपके यूरिन के एक्सक्रीशन को बढ़ा देता है। एंटीसेप्टिक की तरह भी काम करते हैं, जैसे आपका कहीं कट what गया तो वहाँ पर भी आप इसका यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो Benzoin का टिंचर होता है वो inflammation of the mucous membrane, मतलब जो आपके रेस्पिरेटरी रेट में जिसको आप बोलते हैं कि आपको यूविलाइटिस हो गया। यूविलाइटिस का मतलब क्या होता है, जो कौवा बढ़ना होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं यूविलाइटिस। जो यूवुला होता है आपका वो बढ़ जाता है, उसके इन्फ्लामेशन में भी इसका यूज किया जाता है। Use in the preparation of the lard के, use in the production of the perfumes and incense मतलब अगरबत्ती एंड सोप्स का मतलब साबुन, ठीक है। तो इसके भी मतलब कॉमर्शियल uses भी इसका किया जाता है, मतलब फार्मा इंडस्ट्री में भी इसका यूज किया जाता है, परफ्यूम्स बनाने में, इंसेंस बनाने में और हमारा क्या है सोप मतलब साबुन बनाने में, ठीक है। अब दूसरा जो हम एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स या हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है गूगल। गूगल सब लोग जानते होंगे, गोंद, गोंद का लड्डू सब लोगों ने खाया होगा, ठीक है, उसी को बोलते हैं गूगल। किसने नहीं खाया ये कमेंट करके आप बताइए, ठीक है। तो सबसे पहले गूगल, इसका सिनोनिम्स जानते हैं तो इसका जो सिनोनिम है सेंटेड डिलियम, ठीक है, गम गूगल एंड सोलाई गूगल के नाम से इसको जानते हैं। और इसका आप लोग इसका जो लड्डू वगैरह बनता है आपके घर में भी बनता होगा। अब इसके बायोलॉजिकल सोर्स के बारे में बात करें तो इसका ये एक ओलियोगम, ओलियोगम का मतलब क्या होता है, इसमें वोलाटाइल ऑयल होते हैं, resins होते हैं एंड गम टाइप के ये होते हैं, मतलब थिकी मटेरियल होते हैं, ठीक है। Making incision on the bark of Commiphora mukul या कैमीफेरा वेघिटी, इनसे क्या करते हैं, इनके बार्क को जब हम इंसाइड करते हैं तो हमको गूगल प्राप्त होता है। इसकी जो फैमिली होती है वो क्या होती है, बोराइसेसी होती है। इसका जो जियोग्राफिकल सोर्स होता है वो इंडिया होता है, श्रीलंका होता है, भूटान होता है, ठीक है। और जो हमारे यूरोप कंट्री में पाए जाते हैं वहाँ पर भी ये हमारे प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट पाए जाते हैं। उसके बाद इसकी कैरेक्टरिस्टिक की माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो कलर इसका ब्राउन पेल येलो कलर का होता है, बाल्समिक एंड एरोमेटिक इसका ऑर्डर होता है, टेस्ट इसका बेटर होता है एरोमेटिसिटी के कारण। साइज इसका 0.5 टू 2.5 सेंटीमीटर इन डायमीटर और जो इसका शेप होता है वो राउंड एंड टीयर टाइप का होता है। अपीयरेंस इसका गमी जैसे जैसे राउंड, ठीक है, राउंड गोल गोल वैसे भी होता है, जब इसको तेल के अंदर आप छानते हैं तो ये थोड़े से इससे ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, इसीलिए इसको बोलता है टीयर एंड राउंड शेप के होते हैं। अपीयरेंस का थोड़ा गमी टाइप का होता है और सोल्यूबिलिटी इसकी अल्कोहल में ज़्यादा होती है और विथ वाटर फॉर्म में मिल्की इमल्सन, और वाटर के साथ ये क्या करता है, मिल्की इमल्सन फॉर्म करता है। उसके बाद इसकी स्टैंडर्ड्स की बात करें तो इसकी जो एसिड वैल्यू होती है वो 3.5 परसेंट, एस वैल्यू 5.5 परसेंट एंड लॉस ऑन एलओडी जो होता है वो 16.8 परसेंट के करीब में होती है। अब अगर हम इसकी केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स के बारे में बात करें तो जो गूगल होता है वो हमको हॉट एथाइल एसीटेट से हमको प्राप्त होता है। इसका मतलब क्या है कि जो हमारा गूगल प्राप्त होता है इंसीजन के द्वारा, उसके स्टेम बाप पे इंसीजन करते हैं, उसके बाद जो हमको मटेरियल प्राप्त होता है उसको हॉट एथाइल एसीटेट के द्वारा उसको ऐड करते हैं, उसके द्वारा फिर जो हमको प्रोडक्ट फॉर्म होता है उसी को बोलते हैं गूगल प्योर फॉर्म में। अब जो एक बात आती है कि इसमें दो प्रोडक्ट आते हैं, कि एक इनसोल्यूबल गम आता है, एक सोल्यूबल गम आता है। जो इनसोल्यूबल का गम होता है वो सिक्सटी परसेंट होता है और जो सोल्यूबल resins होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, एसिडिक फ्रैक्शन और न्यूट्रल फ्रैक्शन दो टाइप के होते हैं। एसिडिक फ्रैक्शन फोर टू फाइव परसेंट होते हैं, न्यूट्रल फ्रैक्शन नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास में मिलते हैं। न्यूट्रल फ्रैक्शन में आपके जेड ई जेड जो कॉन्फ़िगरेशन आपने ऑर्गेनिक chemistry में पढ़ा है उससे उसी तरीके से ई जेड है, ठीक है। जेड गुगुलोस्टेरॉन एंड ई गुगुलोस्टेरॉन, ठीक है, उसका स्ट्रक्चर आप कुछ इस टाइप से देख सकते हैं कि जेड गुगुलोस्टेरॉन जो आपको देखने को मिल रहा है सी एच थ्री इस टाइप में है, मतलब कहने का क्या है कि दोनों सेम जगह पर है। उसके बाद ई गुगुलोस्टेरॉन देख सकते हैं कि आप ये अपोजिट साइड में इसके सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, ठीक है। जो ई जेड कन्फर्मेशन आपने पढ़ा हुआ है उसी के बेसिस पे इसको जेड गुगुलोस्टेरॉन एंड ई गुगुलोस्टेरॉन कहा गया है। उसके बाद बात आती है स्टीम डिस्टिलेशन। अगर आप इसका स्टीम डिस्टिलेशन करते हो तो इसमें आपको वोलेटाइल ऑयल्स भी देखने को मिलेंगे। इसका जो परसेंटेज होता है one point four five percent ही होता है, ठीक है। इसमें जो माइसिनिन हो गया एंड कैरोफाइलिन हो गया, जैसे एग्जांपल के तौर पर ये आपके ड्रग्स हो गई, जो कैरोफाइलिन हो गई, माइसरिन हो गई, ये वोलेटाइल्स ऑयल्स के अंतर्गत आते हैं, मतलब ये वोलेटाइल्स है ही है। इसका जो परसेंटेज होता है one point four five percent होता है। अब गम पोर्शन जो होता है, जो आपने देखा कि इंसोल्यूबल गम होता है जो सिक्सटी परसेंट पाया जाता है, वो कंटेन करता है steroid, diterpenoids, carbohydrate, purified gum contain, pentasteaton, pentose and furfural, ये सब कंटेन क्या होता है, कौन सा, जो आपका सिक्सटी परसेंट इनसोल्यूबल गम आपके पाया गया है। अब उसके बाद आती है इसकी जो मेन एक्टिव केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, वो तो आपने गूगल स्टेरॉन देखा ई जेड, लेकिन जो इसका मेन होता है वो क्या होता है, गूगल स्टेरॉल, ठीक है, स्टेरॉल ये आपका क्या होता है, मेडिसिनली यूज किया जाता है, जो कि एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी भी होता है, कार्मिनेटिव भी होता है, एंटीसेप्टिक, एंटीपायरेटिक भी इसका कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिल सकता है। इसका मतलब क्या है कि ये एक चीज़ आपको कई सारी बीमारियों से ये आपको बचा सकता है, ठीक है। जो है इसमें गुगुलोस्टेरॉन है, गुगुलोस्टेरॉन में देखिए आप क्या लगा हुआ है, फर्स्ट एक दो तीन चार, मतलब इसमें चार साइक्लिक रिंग लगी हुई है, ठीक है। उसके साथ में आपका एक group C H three O H R, यहाँ पर आर की जगह पर अगर आप ओ एच लग देते हैं तो गुगुलो स्टेरॉल फर्स्ट, और अगर इसी आर की जगह पर आप एच कर देते हैं, मतलब कुछ नहीं करते हैं, तो गुगुलोस्टेरॉल सेकंड ये बन जाएगा, ठीक है। तो ये नॉर्मली आपका क्या है, गुगुलोस्टेरॉल का स्ट्रक्चर है। उसके आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो आप क्या करें, ethyl acetate extraction of the guggul, मतलब जब आप गूगल को एक्सट्रैक्ट करेंगे हॉट एथाइल एसीटेट से, उसके साथ एसिटिक एसिड मिलाएंगे और थोड़ा उसको बॉयल करके फिर कूल करेंगे, उसमें दो M L H two S O four add कर देंगे। तो अगर आपको ग्रीन कलर का फॉर्म हो रहा है या ग्रीन ग्रीन कलर दिख रहा है तो इसका मतलब क्या है, वो कि आपका गुगुलोस्टेरॉल है या गूगल ही है। अब इसकी therapeutic यूज अब इसकी therapeutic uses के बारे में बात करें तो सबसे पहला ये यूज क्या है इसका, हाइपरलिपिडिमिया को ट्रीट करते हैं। इसका मतलब क्या है कि जो आपके बॉडी के अंदर एल डी एल वेरी मतलब low density lipoprotein very low density lipoprotein का जो लेवल होता है वो घटा देता है। कैसे? ये एच डी एल को लेवल को बढ़ा देता है। अब इसका अगर आपको मैकेनिज्म समझना है कि एच डी एल का लेवल बढ़ जाने से कैसे एल डी एल और वी एल डी एल का लेवल घट जाता है, तो आपको फार्माकोलॉजी में जाना पड़ेगा। इसका वीडियो हमने ऑलरेडी हाइपरलिपिडीमिया जो ड्रग बताए थे मैंने एंटी हाइपरलिपिडेमिक, वहां पर इसका पूरा का पूरा मैकेनिज्म बताया हुआ है। एंड नेक्स्ट इसका therapeutic यूज क्या है, it decrease the platelet aggregation. अब यहाँ पर एक इसका नुकसान भी है, देखिए जब अगर इसने प्लेटलेट एग्रीगेशन को डिक्रीज कर दिया तो अगर बाई चांस आपके टिश्यू रैप्चर होते हैं, मतलब कटिंग लगती है, आपको चोट लग जाती है, तो वहाँ पर प्लेटलेट का एग्रीगेशन नहीं होगा, जिसकी वजह से आपकी ब्लड की क्लॉटिंग ईजिली या जल्दी नहीं होगी, ठीक है। तो ये क्या करता है, ब्लड का एग्रीगेशन को कम कर देता है। अब इसका बेनिफिट क्या है कि ये हार्ट अटैक के रिस्क को भी, मतलब जो आपके हार्ट जो वेन्स होती है, ठीक है, वहाँ पे जो प्लैक जमता रहता है अभी उस प्लेटलेट का ही तो जमता है, ठीक है, तो उसको क्या कर देता है, उसको ये रिड्यूस कर देता है। तो इसका मतलब क्या है कि हार्ट अटैक की संभावना यहाँ पे कम हो जाती है। And improve sperm count, quality of and sexual ability, जिसको आप प्रोडक्ट्स के नाम से आता है। Helpful in the menstruation cycle disturbance, मगर मेंस्ट्रुएशन साइकिल में कोई डिस्टर्बेंस होते हैं उसको भी ये क्या करता है, ट्रीट करता है। And astringent, antiseptic, pyretic, expectorant and diuretic की तरह से भी इसका यूज किया जाता है। अब इसमें जो मेरी नेक्स्ट ड्रग आती है, मतलब Resins में हमने क्या किया, Benzoin पढ़ लिया, Guggul पढ़ लिया। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो क्या है, जिंजर। जिंजर का नाम आपने सुना होगा, जिसको हम अदरक नाम से जानते हैं। आप चाय में वगैरह में भी यूज करते हैं, मसाले के तौर पे भी यूज करते हैं, सब्जी वगैरह में भी, तड़के के रूप में भी इसका यूज करते हैं। तो सबसे पहले बात है कि जिंजर का मतलब समझ लिया कि अदरक होता है, मतलब आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया कि जिंजर का मतलब अदरक होता है। अब इसका सिनोनिम्स के बारे में जानते हैं। तो इसका सिनोनिम्स क्या है, जिंजीबर हो गया, राइजोमा जिंजीबेरिस हो गया, शॉर्ट हो गया, जिंजर रूट हो गया एंड कैलमस के नाम से भी इसको जाना जाता है। उसके बाद इसका बायोलॉजिकल सोर्स जो होता है, it consist of dried and scraped rhizomes. Scraped का मतलब क्या होता है, ऐसे राइजोम्स जो उनका आकार बढ़ जाता है और स्क्रैप्ड का मतलब थोड़ा खुरदरे टाइप के हो जाते हैं, उनको बोलते हैं हम scraped rhizomes of the Zingiber officinale, ठीक है। इसकी जो फैमिली होती है वो जिंजर बेरेसी होती है। इसका जो जियोग्राफिकल सोर्स होता है इंडिया में राजस्थान, उत्तर प्रदेश एंड हमारे एमपी बिहार में पाया जाता है एंड अदर देश में भी इसका कल्टीवेशन होता है। अब इसके ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करें तो इसका जो कलर होता है वो लाइट पिंक होता है, लेकिन जो आपके बाजार में बिकता है वो क्या होता है, सूखा हुआ होता है, इसलिए वो आपको थोड़ा सा मटमैला कलर का देखने को मिलता है। ऑर्डर इसका एरोमेटिक एग्रीगेबल होता है, टेस्ट इसका पंजेंट होता है। जो इसकी साइज होती है, लेंथ इसकी पाँच से पंद्रह सेंटीमीटर और विड्थ इसकी one point five to six point five centimetre के करीब में होती है। शेप इसका होता है ब्रांच पीस में होता है, ठीक है, रेसेस टाइप के इस पर लगे होते हैं, आप देख सकते हैं अदरक के ऊपर। फ्रैक्चर इसका शॉर्ट होता है, मतलब छोटे छोटे टुकड़े में होता है। अपीयरेंस इसका क्या होता है, श्रुकन होता है। श्रुकन का मतलब क्या होता है, संकरे टाइप का आपको देखने मतलब उसमें जगह जगह पर गांठें निकली होती है, आप जैसा कि देखते हैं अदरक में जनरली। उसके बाद इसकी जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट की बात करें तो इसमें एक से चार परसेंट वोलेटाइल ऑयल, चालीस से साठ परसेंट स्टार्च, दस percent fat and ten percent moisture and five to eight percent resinous matter पाया जाता है, ठीक है। अब उसमें हमारे जो डिफरेंट टाइप के जैसे जिंजर बेरिन हो गया, ठीक है, जिसका स्ट्रक्चर आप नॉर्मली इस तरह से देख सकते हैं, ये बेंजीन की रिंग लगी हुई है, साथ में एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब जो हमारी हेक्सा एल्किल ग्रुप लगा हुआ है जिसके साथ दो सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, जिंजीबेरिन है, उसके बाद बीटा बिसोडोलोन है, ठीक है। दूसरा हमारा क्या है, सिक्स जिंजरोल, ये इसका bio active main chemical constituents है। अगर एग्जाम में आपसे पूछता है तो ये स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करना पड़ेगा, मतलब बेंजीन के साथ C H C O H three O H, उसके साथ C H two C H two C double bond O C H two C H O H C H two C H two C H two C H two C H three, ठीक है, ये आपका सी एच थ्री यहाँ पर लगेगा, ठीक है, जो इसको बोलते हैं सिक्स जिंजरोल। अब अदर्स की बात करें अदर केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स के, तो कैफीन पाया जाता है, कैम्फीन, अल्फा पाइन, क्यूमिन, ठीक है, ल्यूमिनिन, सिट्रल, सिनियोल ईटीसी इसके अंदर पाया जाता है। सिनियोल किसके अंतर्गत पाया जाता है? यूकेलिप्टस लीफ के अंदर पाया जाता है, ठीक है। अब इसके therapeutic uses के बारे में बात करें तो ये as an aromatic stimulant and carminative की तरह से यूज किया जाता है। स्टिमुलेंट का मतलब क्या होता है कि ये आपके स्टिमुलेंट मतलब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को क्या कहता है, स्टिमुलेट करता है, जिसका वजह से आपके अगर ब्रोंकियल अगर डायलेट मतलब कॉन्ट्रेक्ट करेंगे तो वो क्या कर देगा, डायलेट कर देगा। अगर आपका हार्ट क्या होता है कि मतलब ज़्यादा वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उसको भी डायलेट कर देगा। एंड एंटी एमेटिक मतलब एंटी एमेटिक का मतलब क्या होता है, जब प्रेगनेंसी का मामला होता है तो उसमें क्या होता है, जो वोमिटिंग स्टार्ट होती है तो उस वोमिटिंग को रोकने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। Anti inflammatory and platelet aggregator का तरह से भी इसका यूज किया जाता है। Enhance GI activity by increasing secretion of the bile, मतलब ये क्या कहता है, बाइल एसिड के सिक्रीशन को बढ़ा देता है। अब यहाँ पर आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि अगर इसने बाइल एसिड के सिक्रेशन को बढ़ा दिया तो और किस में यूज किया जाएगा, लिपिडीमिया, क्योंकि लिपिडीमिया में क्या होता है कि अगर बाइल का हमारा लेवल बढ़ जाता है तो क्या कहता है कि बाइल और कोलेस्ट्रॉल आपस में बाइंड होकर वो रेक्टल रूट से क्या होता है, एनएस के माध्यम से बाहर निकलने लगते हैं। अब उसी प्रकार से अगर ये जो हमारा क्या है कि जो जिंजर है वो बाइल का लेवल बढ़ा दे रहा है तो इसका मतलब क्या है कि आपके एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग के अंतर्गत इसको रखा जा सकता है। उसके बाद हमारा आता है जिंजरियोल्स जो होता है possess analgesic, sedative and antipyretic properties उसके अंदर पाई जाती है, ठीक है। अब उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ड्रग आती है उसका क्या नाम है, एस्फोइटिडा। एस्फोइटिडा का मतलब क्या होता है, हींग, जो कि आप नॉर्मली यूज करते हैं अपने घरों में। अब इसका सिनोनिम्स होता है devil's dung, gum asafoetida and hing. अब इसका जो बायोलॉजिकल सोर्स होता है ये ओलियो गम रेजिन टाइप का रेजिन होता है जो इंसीजन से प्राप्त होता है, किसके, राइजोम्स के इंसीजन से एज वेल एज रूट से भी। और जिसका जो बायोलॉजिकल सोर्स जो इसका बॉटनिकल नेम फेरुला फोइटिडा और उसका अदर नेम फेरुला विवेकेसिया, फेरुला नॉर्थेक्स के नाम से जाना जाता है, जो इसका बायोलॉजिकल सोर्स होता है या इससे ये प्राप्त होता है। अब बात आती है इसकी फैमिली अम्बलिफेरिया। अम्बलिफेरिया में जैसे आपको जो फ्लावरिंग वाले प्लांट हो गए जैसे धनिया वगैरह हो गया वो सब पाए जाते हैं, ठीक है। जियोग्राफिकल सोर्स हम नोट्स में लिख के अपलोड कर देंगे। कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो कलर इसका ग्रेस व्हाइट होता है, पेल येलो होता है एंड रेडिश ब्राउन कलर का होता है, जैसा कि आप देखते होंगे नॉर्मली। ऑर्डर इसका इंटेंस होता है, परसिस्टिंग होता है एंड एलिक्यूनस होता है। टेस्ट इसका एक्रेट होता है एंड बिटर होता है। साइज इसका फ्लैंटेड होता है, टीएस टाइप में होते हैं, 0.5 टू 3 सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। शेप इसका राउंड टीयर्स एंड फ्लैटेंड होता है। इसमें जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स होता है वो 40 टू 65% क्या होता है, resins पाए जाते हैं। इसका मतलब क्या है कि जो हमारे एस्फोटिडा होते हैं उसमें 40 से 65% resins पाए जाते हैं, बाकी के जो मटेरियल होंगे उसमें हमारे वोलाटाइल्स वगैरह पाए जाएंगे, ठीक है। जिसमें आपको पाया जाता है isosinotol, asarine, pinene, free ferulic acid and vanillin, ये हमारे क्या होते हैं इसके केमिकल कंस्टिट्यूएंट होते हैं, ठीक है। अब इसकी मेन एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स की बात करें तो इसमें आपको जो पाया जाता है वो ferulic acid and umbellic acid and umbelliferone पाया जाता है, ठीक है। फेरुलिक एसिड का आप सिंपल स्ट्रक्चर देख सकते हैं, बेंजीन की रिंग के साथ OH मतलब एक फेनाइल की रिंग, उसके साथ मेथॉक्सी ग्रुप लगा हुआ है, उसके साथ साथ C S C S C O H आपका लगा हुआ है, ठीक है। ये आपका क्या है, फेरुलिक एसिड है। उसके बाद इसमें अम्बलिक एसिड भी पाया जाता है एंड अम्बलीफेरोन भी पाया जाता है। ट्वेंटी परसेंट इसमें गम पाया जाता है and four to twenty percent इसमें क्या पाया जाता है, वोलेटाइल ऑयल। अब इसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बारे में बात करें तो ये आपके प्रैक्टिकल में भी दिया गया कि एस्पोटिडा का केमिकल टेस्टिंग करना, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, एस्पोटिडा लेते हैं, वाटर उसमें ऐड करते हैं, उसको मोटार पिस्टल की सहायता से ट्रिचुरेट करेंगे। अगर उसको ट्रिचुरेट करेंगे तो वहाँ पर आपको येलोइश वोलेट ऑरेंज कलर का इमल्सन देखने को मिलता है, तो इसका मतलब क्या है कि वो आपका एस्पोटिडा ही है। दूसरा टेस्ट आता है asafoetida plus H two S O four, दोनों को साथ में करेंगे तो रेड कलर देगा, और उसी H two S O four की जगह अगर आप नाइट्रिक एसिड यूज करेंगे तो आपको देगा ग्रीन कलर का, आपको वहाँ पे फॉर्मेशन देगा। इसके therapeutic uses के बारे में बात करें तो मतलब जो एस्फोटिडा होता है उसको हम कैसे यूज करते हैं, कार्मिनेटिव की तरह से, पावरफुल नर्विन स्टिमुलेंट के मतलब जो नर्व को स्टिमुलेट करते हैं उसके तरीके से, expectorant as well as laxative की तरह से भी यूज करते हैं, जो कि आप नॉर्मली अपने घर में यूज करते होंगे। Use in curries, pickles and so sauces as flavouring agent, मतलब फ्लेवरिंग एजेंट की तरह से भी काम करता है। Use to get relief from the constipation, मतलब कॉन्स्टिपेशन में भी रिलीफ देता है। And use sedative for the hysteria patient, मतलब ऐसे पेशेंट जो कि कहता है झटके वगैरह देते हैं, ठीक है, उनके पेशेंट होता है उनमें सेडेटिव तरफ से, सेडेटिव ड्रग की तरह से ये काम करती है। उसके बाद जो मेरी नेक्स्ट जो इसमें नेक्स्ट ड्रग आती है उसका क्या नाम है, मिर, ठीक है। इसका जो सिनोनिम्स होता है वो बोल, गम मीर, ठीक है, हेरिबॉल, सोमली मीर एंड मीरिया के नाम से इसको जाना जाता है। ये भी एक टाइप के लोबान टाइप का होता है। अब इसका जो बायोलॉजिकल सोर्स होता है ये क्या कहते हैं, ओलियोगम रेजिन टाइप का हमारा resins होता है, जो कहाँ से प्राप्त होता है, स्टेम से प्राप्त होता है। किसकी स्टेम से, कैमीफोरा एबिसिनिका या कैबीफोरा मोलमोल या कैबीफोरा सेम्पेरा, ये तीनों जगह से मीर हमको प्राप्त होता है। इसकी जो फैमिली होती है वो बुरसेसिए होती है, जो कि सेम है Benzoin के तरीके से ये देखने में लगता है, ठीक है। इसका कैरेक्टरिस्टिक भी कुछ उसी प्रकार से होता है। जैसे इसका कलर होता है reddish brown and yellow colour होता है, और इसका स्ट्रांगली एरोमेटिक होता है। टेस्ट इसका एक्रिड एरोमेटिक एंड बिटर होता है। सेम it is जो अभी आपने देखा था Benzoin के केस में, केवल इसका साइज होता है वेरिएबल होता है, शेप इसका इरेगुलर टीयर शेप होता है, पाउडर फॉर्म में मिलता है, और इसकी सॉल्युबिलिटी इसमें अल्कोहल 90% अल्कोहल में होती है। अब इसकी बात करें केमिकल कंस्टिट्यूएंट की, तो ये 60% गम जिस तरह से आपने वहाँ पर देखा था, इनमें sixty percent carbo, sixty four percent carbohydrate, मतलब इस 60% का 64% कार्बोहाइड्रेट होता है और 18% प्रोटीन होता है। एंड अदर में mixture of arabinose sugar, galactose and gluconic acid इसके अंदर पाया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके मेन एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स की, तो एस्फोटिडा में जो सॉरी मिर में जो हमारा पाया जाता है वो इलीमोल होता है, ठीक है, जिसका स्ट्रक्चर कुछ इस आप स्ट्रक्चर बेंजीन की रिंग के साथ साथ आपके यहाँ पर एल्किल चेन जुड़ी हुई है, साथ में आपका एक कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप लगा हुआ है। अदर में देखते हैं तो क्यूमनिक एल्डिहाइड, डाइपेंटीन या यूगेनॉल भी इसके अंदर पाया जाता है। अब इसके therapeutic यूज के बारे में बात करें तो use as a carminative, Stimulant and use in the tooth powder, gargles and mouth washes में इसका यूज किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसके जो प्रॉपर्टी होती है वो एंटीसेप्टिक होती है एंड लोकल स्टिमुलेंट होते हैं, ठीक है। As myrrh exhibit disinfecting and decolorizing property use in the gargle paint ranger, मतलब कहने का क्या है सीधा सीधा कि उसमें यूज किए जाते हैं किस तरह से डीकलराइजिंग प्रॉपर्टी, मतलब उसका जो कलर होता है, जैसे आप कोई गार्गल्स बना रहे हो तो आयोडीन का गार्गल्स बनाए तो आयोडीन का कलर काला होता है, तो उस काले कलर को हटाने के लिए हम इस मिर का यूज कर सकते हैं। And use in nasal congestion in use in the intense, मतलब वही जो अगरबत्ती वगैरह और परफ्यूम इंडस्ट्री में इसका यूज किया जाता है। उसके बाद आता है बात हमारा नेक्स्ट ड्रग कोलिफोनी। इसका जो सिनोनिम्स होता है वो resins, colophonium, amber resins, yellow resins, pine resins, gum resins, ठीक है। अब इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है कि हमारा ओलियो गम रेजिन जो होता है, ठीक है, उसका जो हमारा उसके अंदर जो वोलेटाइल ऑयल होते हैं और टर्पेंटाइन ऑयल होते हैं, उसको क्या करते हैं टोटली रिमूव आउट कर देते हैं, उसको सॉलिड बना देते हैं, मतलब सेमी सॉलिड फॉर्म से उसको सॉलिड बना देते हैं, तो जो हमको प्राप्त होता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं हम कोलिफोनी, जिसको कैटेगरी जो इसकी स्पीसीज होती है वो पाइनस होती है। उसकी जो फैमिली होती है पिनासी होती है। इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक होती है पेल येलो कलर का होता है या एम्बर कलर का होता है, और इसका फेंट होता है एंड टेरिबेनिथेट होता है, साइज इसका वेरिएबल होता है, टेस्ट इसका लेस होता है। स्टैंडर्ड इसका जो होता है मेल्टिंग पॉइंट इसका 75 टू 80 डिग्री सेंटीग्रेड, एसिड वैल्यू 130 से 180 होता है, सपोनिफिकेशन वैल्यू 188 टू 192, एस वैल्यू 0.125% होता है, ठीक है। अब इससे केमिकल कंस्टिट्यूएंट की बात करें तो एबायोटिक एसिड, जो कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था, जो मैंने आपको कहा था कि अभी आगे चल के बात करेंगे। इसका जो मेन एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट होता है एबायोटिक होता है, टेट्रासाइक्लिक रिंग के साथ इसमें एल्किल चेन लगी होती है, साथ में एक कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप आप यहाँ पे देख सकते हैं। दूसरा क्या है पिमारिक एसिड, इसमें भी आपकी एल्किल चेन लगी हुई है, बस यहाँ पे क्या है डबल बॉन्ड कर दिया गया है और सेम स्ट्रक्चर उसका उसी तरीके से है। आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो जनरल टेस्ट जो लीबरमैन का टेस्ट था जो मैंने आपको बताया था, 0.1 ग्राम रेजिन लेके 10 एम एल एसिटिक एनहाइड्राइड डाल देंगे, उसमें 1 ड्रॉप कंसनट्रेटेड एच टू डाल देंगे। अगर पर्पल कलर आपका आता है और कुछ समय के बाद वो डार्क वायलेट में चेंज होता है तो इसका मतलब क्या है कि वो आपको कोलिफोनी है। दूसरा टेस्ट क्या है कि पाउडर रेजिन लेंगे, उसमें पेट्रोलियम ईथर मिलाएंगे, फिल्टर करेंगे, उस फिल्ट्रेट का 5 एम एल लेंगे और 10 M L dilute copper acetate डालेंगे। अगर ग्रीन कलर आपको दिखाई देता है तो इसका मतलब क्या है वो कैलिफोनी है, ठीक है। अब इसके therapeutic यूज के बारे में बात करें तो in pharmacy colophony used as stiffening agent. Stiffening agent का मतलब किसी भी पदार्थ को कड़ा करने के लिए यूज किया जाता है। In preparation of the adhesive plasters, ointment, ठीक है। Medically it is use stimulant and diuretic, anti microbial, anti ulcer, CVS properties भी, मतलब कार्डियोवेस्कुलर डिजीज के प्रोटेक्शन में भी इसका यूज किया जाता है। Industry it is found to be useful in the preparation of the varnishes, printing, ink, soap, floor, tiles, tree wax, fireworks E T C में इसका यूज किया जाता है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया। वीडियो थोड़ा लंबा है इसलिए हम नेक्स्ट टॉपिक में जो आपका ग्लाइकोसाइड है उसको कवर करेंगे, तो आप बने रहिएगा हमारे साथ, कल उसका वीडियो आ जाएगा। Thank you for watching the video from the latest learn pharmacy.